अवाब, welcome to my dear friends, in this video we will see a conversation, the topic of that conversation is my house, मतलब मेरा घर तो बिना किसी देरी के सुरू करते हैं अपना ये conversation, let's get started गीतिका कहती है, what kind of house do you live in? रीतिका से, कि तुम किस तरह के घर में रहती हो? रीतिका जवाब देती है, I live in a big house, मैं एक बड़े से घर में रहती हो गीतिका सवाल करती है, how many rooms are there in your house? तुम्हारे घर में कितने कबरे हैं? रीतिका जवाब देती है, there are many rooms in my house, मेरे घर में बहुत सारे कबरे है गीतिका सवाल करती है, name some of them, कुछ roomों के नाम बताओ, तो रीतिका बोलती है, they are drawing room, जैसे कबरों काना बताती है drawing room, फिर बताती है dining room, फिर bedroom, bathroom and study room इसके आगे, गीतिका सवाल करती है, where does your mother cook food? कि तुम्हारी माँ खाना कहा बनाती है? तो रीतिका जवाब देती है, my mother cooks food in the kitchen, मेरी माँ खाना कीचन में बनाती है, रसोई घर में गीतिका सवाल करती है, where do you sleep? तुम सोथी कहा हो? तो रीतिका बोलती है, I sleep in the bathroom, my bedroom में सोथी हूँ रीतिका सवाल करती है, where do you attend your guest? तुम अपने महमान को कहा रखते हो? तो जवाब देती है, रीतिका, we attend our guest in our drawing room, drawing room में अपने guest का हम स्वागत करते हैं, उनको रखते हैं, गीतिका सवाल करती है, where do you serve meals in your house? तुम भोजन कहा परोषते हो अपने घर में? तो रीतिका मोलती है, I serve meals in the dining room, हम dining room में भोजन परोषते हैं, गीतिका सवाल करती है, where do you take bath? तुम नहाती कहा हो? तो रीतिका जवाब देती है, I take bath every morning in the bathroom, मैं हर दिन सुबा बाथरूम में नहाती हूँ, और इस तरह से अपना ये परबर सेशन खतम होता है, and थाइंक यू झाल